तो गाइज आज का जो हमारा टॉपिक है आपके सामने मतलब आसानी से दिख ही रहा होगा। तो यार आज का जो टॉपिक है क्या है, ग्रुपिंग। ग्रुपिंग यानी अगर उसका हिंदी देखा जाए तो क्या होता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं समूह, समूहन यहाँ पर देखा लिखा हुआ है और इसके बाद है समूहीकरण। तो आज का हमारा टॉपिक यही है, मैं आपसे यही क्लियर करता हूँ। सबसे पहले अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी समझ नहीं आएगा तो आप वीडियो के नीचे कुछ भी लिखकर जा सकते हैं। तो मेरे प्यारे साथी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आज का जो हमारा टॉपिक है ना, बहुत ही क्या है, बहुत ही मतलब ख़तरनाक है, ठीक है। तो यहाँ पर आप बात करते हैं समूहन यानी समूहीकरण, ठीक है। तो चलिए अब हम इसका और भी नामों से जानते हैं कि और भी नामों से इनको हम बुलाते हैं। जैसा कि आपको यहाँ पर आसानी से दिख रहा है कि और भी नामों से हम बुलाते हैं, जैसा कि आप देखिए समूहन भी कह तो कह ही रहे हैं, मतलब समूहन तो कहते ही कहते हैं, और इसके साथ ही साथ यहाँ पर समूहीकरण और कह सकते हैं ग्रुप बनाना कह सकते हैं, या वर्ग विभाजन, या कह सकते हैं यूथ बनाना। तो साथ ही यहाँ पर ये बातें आई कि नहीं आई, यानी हमारा जो ग्रुपिंग होता है यानी जो समूहन होता है उसको हम और भी नामों से बुलाते हैं, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख क्या रहे हैं कि लिखा क्या हुआ है कि समूहन तो कहते ही कहते हैं, उसके साथ हम कहते हैं ग्रुप बनाना, ग्रुप बनाना या कह सकते हैं वर्ग में बांटना, और कह सकते हैं यूथ बनाना, ठीक है। तो जैसा कि आप सब जानते हैं यूथ बनाना यानी जैसे आर्मी की सेना जो बनाते हैं उस प्रकार से यूथ बनाना, क्लियर। तो चलिए अब हम इसको समझाते हैं, और हाँ याद रखिएगा नहीं समझ आएगी तो आप वीडियो के नीचे यार कुछ भी लिखकर जा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए कि ध्यान देने वाली बात यह है कि यार क्या मेरी आवाज़ आपको सुनाई पड़ रही है। चलिए मैं आप मेरा आवाज़ आपको सुनाई दे पड़ रही होगी, लेकिन यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा जो बातों को मैं यहाँ पर बतलाऊँगा। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात तो ये है कि आप यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर आप देखिए कि लिखा क्या हुआ है, ध्यान दें। अब क्या ध्यान दें, थोड़ी सी पेन की कलर हम चेंज करते हैं। तो यहाँ पर क्या करना है, ध्यान दें। तो यहाँ पर देख सकते हैं कील, आपको अभी डरनी नहीं है, मैं जो समझाऊंगा बहुत ही बारीकी से समझाऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है, तो कील लिखा हुआ है, खुरपी, पहिया, बल्ला, रैकेट और मग, गेंद, ऊंट और चौक, और इसके बाद पेन, और इसके बाद पेंसिल, नोटबुक, रबड़ और साबुन और माचिस का डब्बा, फल, नमक और कह सकते हैं आलू, चावल, दाल, चॉकलेट, फूटे हुए डब्बे, ए, मतलब फूटे हुए बल्ब, और इसके बाद मोमबत्ती, पौधे, फूल इत्यादि। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन सब जो बातों में से मैं आपको अभी अभी भी बताया, क्या इन सब बातों आपको पहले से आती है? कि यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, कील, खुरपी, पहिया, बल्ला, रॉकेट, मग, गेंद, ऊन, चौक, पेन, पेंसिल, नोटबुक, रबड़, साबुन का माचिस, सॉरी साबुन और माचिस का डब्बा, फल, नमक, आलू, चावल, दाल, चॉकलेट, फूटे हुए बल्ब, मोमबत्ती, पौधे, फूल इत्यादि।
तो यहाँ पर ये सब बातें आप सब जानते ही होंगे कि कील खुरपी पहिया ये सब क्या होता है। तो ध्यान देने वाली बात यह है कि अभी जो मैं आपको सामने परिभाषा दिखलाऊंगा, यहाँ पर आप दिखने का प्रयास कीजिए। परिभाषा दिखलाने के बाद जो मैं आपको समझाऊंगा ना, बहुत ही बारीकी से। यहाँ पर आप देख सकते हैं, पहले इसको परिभाषा को हम अंदर करते हैं और इसे से समझते हैं। सबसे पहले आप बताइए, अगर इन सभी वस्तुओं को किसी एक जगह पर मानते हैं, यहाँ पर मैं एक दू, दूसरा कलर हम करते हैं, यहाँ पर मानते हैं किसी एक अच्छे ग्रुप में इसको रख देते हैं, तो क्या अगर हम आपसे कहेंगे कि जाइए और वहाँ से कील ढूंढ कर लेके आइए, तो क्या आप वहाँ से ढूंढ कर ला सकते हैं? अगर मानते हैं इन सभी चीज़ों को अगर हम एक ही जगह पर बहुत ही मस्त अच्छे से रख दें, सबको फेंट कर, यानी इसमें कुछ भी रह सकता है, आलू दाल मुर्गा मछली कुछ भी रह सकता है, मतलब सबको फेंट कर हम रखें तो क्या आप पहचान लेंगे? नहीं पहचानेंगे। आप नहीं पहचानेंगे, पहचानने में आपको देर हो जाएगी। तो इन सभी वस्तुओं को सबको अलग-अलग भागों में बांटकर रखना गाइस कहलाता है समूहन, या कह सकते हैं समूहीकरण। आप ऐसे नहीं समझिएगा, आप यहाँ परिभाषा देखिए और मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। यहाँ पर आप देखिए कि लिखा क्या हुआ है कि वस्तुओं को, वस्तुओं ये सब जितने भी अभी भी हम बताए हैं ये सब क्या है, वस्तु है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सब जितने भी वस्तु है ना, यहाँ पर आप देखिए कि वस्तुओं के उनके विशेष गुण। अब बात आती है यार विशेष गुण आखिर होता क्या है, तो जैसा कि आप सबको पता है यार विशेष गुण क्या होता है, तो किसी का खास गुण, जैसे एग्जाम्पल बताइए, खास गुण कहने का मतलब आप बतलाइए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है, यहाँ पर किल लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर किल है और यहाँ पर एक पहिया है, ठीक है। तो यहाँ पर एक किल है और यहाँ पर एक पहिया है, तो क्या आप बता सकते हैं कि पहिया और किल में क्या गुण में अंतर है? क्या आप बता सकते हैं? दोस्तों गुण यह है कि किल को हम गाड़ते हैं, किल को हम किसी जगह पर गाड़ते हैं और पहिया को हम किसी सड़क पर चलाते हैं। तो क्या इनका गुण सब अलग-अलग है? क्या इन दोनों में किसी की विशेष गुण है या इन दोनों में विशेष गुण है या नहीं है? आप वैसे नहीं समझिएगा। यहाँ पर आप देखिए, ये आपको बल्ला समझ पर आ रही है, बल्ला आपको दिख पड़ रही है, थोड़ी सी हम पेन की कलर ना काला कर लेते हैं। तो यहाँ पर यह बल्ला समझ आ रही है कि बल्ला और पेन में क्या अंतर है। तो पेन से हम लिखते हैं और बल्ला से हम खेलते हैं, तो इनमें एक खास अंतर है ना। अगर बल्ला और पेन को साथ रख दे, यानी ये सब जितने भी चीज़ें आपके यहाँ पर पदार्थ दिख रहे हैं, इन सभी को अगर हम एक साथ रख दे तो क्या आप पहचान लेंगे कि कौन सा क्या है? नहीं पहचान पाएंगे। तो बल्ला और पेन में क्या है, एक खास गुण है, वैसे नहीं समझेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं परिभाषा है क्या है, देखिए कि लिखा क्या हुआ है, उसके विशेष गुण। तो विशेष गुण समझ गए कि मग है तो मग से हम पानी पीते हैं, यार साइकिल है तो साइकिल को हम चलाते हैं, उसमें तो कुछ ना कुछ तो विशेष गुण है ना, खास गुण है ना, ठीक है। तो वस्तुओं के उनके खास गुण, वस्तुओं के उनके खास गुण, यहाँ पर आप देखिए थोड़ी सी हम पेन की कलर चेंज करते हैं। तो वस्तुओं के उनके खास गुण के आधार पर अलग अलग समूह में रखते हैं। अब बात आती है उसके विशेष गुणों के आधार पर अलग अलग रखते हैं और तब उनकी पहचान सरलता से यानी आसानी से की जा सकती है। तो इस क्रिया यानी इस कार्य को हम कहते हैं समूहन या कह सकते हैं समूहीकरण। अब बात आती है कि विशेष गुणों के आधार पर, एक बात बताइए, आप बताइए, आप एक पढ़े लिखे हैं तो क्या आप किसी पियाक के साथ रहते हैं? नहीं ना। अगर हम बात करते हैं कि एक डॉक्टर और एक कह सकते हैं टेंपो ड्राइवर और एक कह सकते हैं एक जो मेहनत मजदूर होते हैं, वे सब बहुत सारे लोग सभी अगर सभी चीज़ों को एक जगह पर मिला दे तो क्या आप उन लोगों के पहचान पाएंगे? नहीं पहचान पाएंगे। तो वही है कि किसी भी वस्तु के उनका जो विशेष गुण है, तो विशेष गुण क्या है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि विशेष गुण कहने का मतलब क्या होता है कि एक पेन है तो पेन का क्या गुण है, अलग है, और इसके बाद आप बता सकते हैं बल्ला, तो बल्ला का गुण क्या है, अलग है। अगर हम सभी को एक जगह पर रख दें तो आप नहीं पहचान पाएंगे, और लेकिन उन्हीं को हम उनके गुणों के आधार पर, जैसे कलम है तो एक कलम को एक ग्रुप बना लेंगे। जैसे यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, तो यहाँ पर बल्ला, तो एक हम यहाँ पर बल्ला के ग्रुप बना लेंगे। तो यहाँ पर जो यहाँ पर कोई भी चीज़ यहाँ पर होंगे, यहाँ पर कोई भी चीज़ होंगे केवल और केवल क्या होंगे, बल्ला होंगे। तो बल्ला होंगे तो बल्ला को हम आसानी से पहचान लेंगे। यानी उनके गुणों के आधार पर अलग-अलग चीज़ों को रखना आपको कहलाता है समूहीकरण, या कह सकते हैं दोस्तों samuhan, ठीक है, samuhan यानी कह सकते हैं ग्रुपिंग। तो आपको ये समझ आई कि नहीं आई? समझ आई हो तो यार वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। और स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल SCIENCE MAHAL पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं SCIENCE MAHAL लिखा हुआ है। यह चैनल बना किस चीज़ के लिए है, तो आपको बेस।